Hi guys, secure your hacks के बग बाउंटी कोर्स में आपका स्वागत है। आज का, आज के वीडियो का हमारा टॉपिक है HTML injection। ठीक है, तो जैसा कि नाम है HTML injection, तो इसमें नाम जैसा HTML injection है तो सिंपली हम इसमें क्या कर रहे होंगे, HTML inject कर रहे होंगे। ठीक है, तो अब हम बग के साथ स्टार्ट करते हैं HTML injection के साथ। ठीक है, तो सबसे पहले जानते हैं HTML injection क्या होता है। ठीक है, तो पहले जो लिखा है वो पढ़ते हैं। ये एक सिक्योरिटी वल्नरेबिलिटी है जो अटैकर को अलाउ करता है HTML code inject करने के लिए वेब पेजेस में। ठीक है, तो सिंपल सा क्या हो गया कि हम HTML code inject कर पा रहे हैं एक वेब पेज में। ठीक है, तो HTML code पहले क्या होता है, HTML injection जानने के पहले हमें ये जानना पड़ेगा कि HTML inject code क्या होता है। ठीक है, अब क्या है कि HTML I believe कि आपको सिक्स सेवन एट क्लास में पढ़ा दिया जाता है स्कूल में। ठीक है, बट स्टिल अगर किसी को नहीं पता है तो हम सबसे पहले सर्च करेंगे HTML। ठीक है, तो कोई भी वेबसाइट बनती है, कोई भी आज के टाइम पे वेबसाइट बनती है, वो HTML की, उसका जो फ्रंट एंड होता है, जो क्लाइंट साइड पार्ट होता है, वो HTML ही में ही बनता है। HTML को बोलते हैं हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। क्या बोलते हैं? हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। और ये प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं है, ये एक मार्कअप लैंग्वेज है, ये आपको याद रखना पड़ेगा परमानेंट। ठीक है, अब जैसे बेसिक अगर आप जानना चाहते हो HTML injection के बारे में और पढ़ना चाहते हो, तो जैसे ये अगर हम रन करते हैं तो आप देख रहे हो, जैसे हमने टाइटल में पेज टाइटल डाला, ठीक है, यहाँ नहीं दिखेगा। जैसे अगर मान लीजिए मैं कोई वेबसाइट ओपन करता हूँ, जैसे ये जावा टी क्वीन वाला, इसका सोर्स कोड हम देखेंगे जैसे हमने सीखा था, तो ये आप देख रहे हैं doc, doc type HTML, या फिर यहाँ पे HTML use हो रहा है इस पे पूरा, ठीक है, यहाँ पे HTML use हो रहा है। तो फ्रंट एंड में मोस्टली तीन तरह की चीज़ें यूज होती है। कोई भी फ्रंट एंड जो क्रिएट होता है वो तीन तरह से होता है। पहला, पहला HTML, ठीक है, दूसरा CSS और तीसरा जावास्क्रिप्ट। ठीक है, HTML डिफाइन करने के लिए कौन सा टैग है, जैसे, जैसे यहाँ पे डिफाइंड है, जैसे ये इस पे हम क्लिक करेंगे तो अलग जगह जा पा रहे हैं, इस पे क्लिक कर देंगे। जैसे अगर हम इसको इंस्पेक्ट करते हैं तो आप देखोगे एंकर टैग है, तो ये डिफाइन कौन कर रहा है कि ये एक एंकर टैग है, ये डिफाइन कर रहा है HTML। ठीक है, अब क्या है, अब यहाँ पे आप देखोगे ये किस कलर का है, ये ब्लू, ये ग्रीन कलर का। अगर मैं इस पेज का साइज भी इंक्रीज करूँ, ठीक है, तो आप देखोगे ये सब ग्रीन कलर का है। ठीक है, तो ये ग्रीन कलर का कौन है, ये मार्कर आप देख रहे हो, तो ये कौन डिफाइन कर रहा है कि इसका कलर स्टाइल क्या होगा, बेसिकली वो CSS डिसाइड करता है स्टाइल। ठीक है, अब क्या है कि कुछ कुछ फंक्शनैलिटी होती है। ठीक है, जैसे जैसे मान लीजिए इस पर क्लिक किए तो ये हल्का पीछे जाते हुए दिख रहा है, ठीक है। या फिर या फिर छोटी छोटी चीज़ें होती है जो फंक्शनैलिटी होती है, जैसे जैसे बेसिकली जो जावा स्क्रिप्ट होता है, ठीक है, जो जो वेबसाइट में अगर हम किसी बटन को क्लिक कर रहे हैं, ठीक है, तो ये सर्च कैसे कर रहा है, ठीक है, ये जावा स्क्रिप्ट के थ्रू हो रहा है, ठीक है, ये इसको सर्च करके इसका रिजल्ट प्रेजेंट कर रहा है, ये जावा स्क्रिप्ट के थ्रू होता है। तो फंक्शनैलिटी जो होता है, जो बहुत सारी फंक्शनैलिटी थी वो इसके थ्रू होती है, जावा स्क्रिप्ट के थ्रू, ठीक है। अब क्या हो रहा है, दो चीज़ होता है, एक हो गया अपना H T M L injection. H T M L injection में बेसिकली हम क्या करेंगे, ठीक है, अब इसी टाइप का टाइप का टैग इंजेक्ट करेंगे। जैसे अगर हम यहाँ पे एक एंकर टैग इस पेज में और इंक्लूड कर दें, यहाँ पे यहाँ पे इंट्रोडक्शन के नीचे अगर हम एक एंकर टैग इंक्लूड करेंगे, जैसे अगर हम इसका सोर्स कोड व्यू करते हैं, ठीक है, जैसे what is H T M L है, ठीक है, यहाँ पे मान लीजिए हम एडिट करते हैं English H T M L, copy करते हैं, यहाँ पे एक और करते हैं, ठीक है, और यहाँ पे हम डालेंगे बिंग, यहाँ पे एक और लिंक आ गया, ठीक है। अब हम देख पाएंगे कि यहाँ पे बेसिकली कहाँ पे हमने इंजेक्ट किया था, ठीक है, हम फिर से इंजेक्ट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे अगर हम इंजेक्ट करते edit H T M L copy, यहाँ पे हम डालते हैं introduction to secure your hacks bug bounty, ठीक है। ये तो अभी कोई, ये बस मैं दिखा रहा हूँ कि हम कर क्या सकते हैं। अब आप देखोगे यहाँ पे हटा दो बस इसको, ठीक है। अब हमारे पास आ जाएगा, ये आ गया ना, तो बेसिकली एक तरह का आप लिंक इंजेक्ट कर पा रहे हैं, तो ये बेसिकली एक तरीके से आपका H T M L injection हो गया, ठीक है। ये होता है basics of H T M L injection, ठीक है। अब लोग बोलते हैं कि H T M L injection में बहुत सारे टैग भी हम यूज कर सकते हैं, जैसे जैसे कोई भी H T M L tags, ये H T M L tag हो गया, हेड टैग हो गया, टाइटल टैग हो गया, बॉडी टैग हो गया, H one tag, P tag, ये अगर कोई भी टैग हम इंजेक्ट कर पा रहे हैं तो वो H T M L injection होगा, ठीक है। अब कैसे इंजेक्ट करते हैं ये भी हम बाद में देखेंगे, ठीक है गाइस, ठीक है। जैसे अगर आप और पढ़ो तो आप देख सकते हो कि जो वल्नरेबल पार्ट है वहाँ हम H T M L code inject कर पाए, ठीक है। अगर हम इसको शॉर्ट फॉर्म में करें, इसके बाद हम वल्नरेबिलिटी पढ़ेंगे क्रॉस साइट स्क्रिप्टिंग, ठीक है, क्रॉस साइट स्क्रिप्टिंग। इसके बाद जो वल्नरेबिलिटी पढ़ने वाले नेक्स्ट वीडियो में वो है क्रॉस साइट स्क्रिप्टिंग। तो अब क्या है कि एच टी एम एल में हम H T M L injection से कर पा रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे हम JavaScript J S injection, no J S injection, ठीक है। अगर हम no no JavaScript injection, यहाँ पे हम जावा स्क्रिप्ट इंजेक्ट नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है, तब हम स्ट्रिक्टली इसे एच टी एम एल इंजेक्शन कर पाएंगे। अगर यहाँ पे जावा स्क्रिप्ट भी इंजेक्ट कर पाते हैं तो similarly H T M L injection का बड़ा फॉर्म हो गया एक तरीके से, जैसे क्रॉस साइट स्क्रिप्टिंग हो गया। क्योंकि क्रॉस साइट स्क्रिप्टिंग में हम H T M L, J S सब इंजेक्ट कर पाते हैं। मोस्टली एच टी एम एल तो क्या है कि मोस्टली क्रॉस साइट स्क्रिप्टिंग मतलब यही होता है कि अगर हम जावा स्क्रिप्ट इंजेक्शन कर पा रहे हैं और जहाँ पे भी जावा स्क्रिप्ट इंजेक्शन हम कर पाते हैं, मोस्टली हम H T M L inject already कर पाते हैं, ठीक है। ऑलरेडी 99% केसेस में हम एच टी एम एल इंजेक्ट कर पाएंगे, ठीक है, जब भी क्रॉस साइट स्क्रिप्टिंग होगा। तो यहाँ पे हम J S J S injection नहीं पढ़ेंगे, हम यहाँ पे mostly H T M L injection पे फोकस करेंगे, इसके इम्पैक्ट पे फोकस करेंगे, ठीक है। अब क्या है, injecting H T M L code through vulnerable part, ठीक है। तो अब हम देखते हैं, अब यहाँ पे भी दो टाइप होते हैं, reflected H T M L injection, stored H T M L injection, ठीक है। तो ये बेसिक्स है, ठीक है। इसको देखने से पहले हम देखते हैं कि रिफ्लेक्टेड एच टी एम एल injection पहले होता क्या है, ठीक है। तो ये आप चीज क्रॉस साइट स्क्रिप्टिंग में ज़्यादा पढ़ोगे, तो मैं कोई भी वल्नरेबल लैब जैसे उठा लेता हूँ, ठीक है। ये तो एक्सरसाइज हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, अगर मैं कोई टैग डाल देता हूँ, ठीक है, H one I am teaching H T M L injection, H one tag close कर देंगे, ठीक है। अब आप बोलोगे कि आप एच वन टैग क्या होता है, ठीक है। तो एच वन टैग के बारे में आप जानना है, आप simply H T M L tutorial पे जाओ, ठीक है। आप यहाँ पे एच वन टैग सर्च कर सकते हो। तो ये बेसिकली हेडिंग टैग होता है। मैं आपको सारे पेलोड बता नहीं सकता हूँ, ना ही आपको कोई बता पाएगा, ठीक है। तो आपको खुद रिसर्च करना पड़ेगा यहाँ पे जाके, क्योंकि ये सब कोडिंग है। ये बेसिकली आपको एच टी एम एल कोडिंग का बेसिक है। अगर आपको यही नहीं पता है कि एच वन टैग होता है तो आप यहाँ पे इंजेक्ट कर भी नहीं पाओगे। अगर आपका सिंटेक्स सही नहीं रहेगा तो यहाँ पे काम भी नहीं करेगा। तो ये सब एकदम बेसिक है कि एच वन टैग कैसे यूज करते हैं, ठीक है। अब हम यहाँ का सोर्स कोड देखेंगे तो आप देखोगे ये जो एच वन वाला पार्ट था, hi I am Kshitij Raj, I am T I am teaching H T M L injection, ये मैंने यहाँ पे इंजेक्ट कर दिया, ठीक है। तो आप बोलेंगे इससे क्या होगा, इससे कुछ नहीं हुआ, बस हमारा नाम आ रहा है, ठीक है। लेकिन अब इसमें हम बहुत चीज़ कर सकते हैं, जैसे अगर मान लीजिए एच टी एम एल का पार्ट होता है इमेज इंजेक्ट करना, I am जी, ठीक है। अगर हम गूगल पे कोई जाते हैं, ठीक है, जैसे ये, जैसे गूगल इमेजेस, ठीक है, इसका अगर हम यहाँ पे नहीं जाते तो जैसे इस पे गए, ठीक है, कोई भी अगर हम फोटो उठाए, जैसे ये उधर ओपन लिंक नहीं होता है, ठीक है, इसके पीछे का बैकग्राउंड ओपन इमेज होता है, ये वेक्टर का इमेज आ गया अपने पास, ठीक है, इसको भी आप रिमूव कर सकते हो, ठीक है, इसको कॉपी कर दो आप, ठीक है, I M G S R C, S R C में ये वैल्यू डाल दो, ठीक है, और क्लोज कर दो। अब आप देखो कि हम इसमें इमेज इंजेक्ट कर पा रहे हैं, ठीक है। सिमिलरली हम यहाँ पे लिंक भी इंजेक्ट कर सकते हैं, ए एच आर ई एफ, ये सब H T M L injection है, क्योंकि हम यहाँ पे अभी तक जावा स्क्रिप्ट कोई भी एट्रीब्यूट ऐसा नहीं डाल रहे हैं जो जावा स्क्रिप्ट इंजेक्ट कर सकते हैं। H T M L injection anchor tag, इसको बोलते हैं एंकर टैग। एंकर टैग अब क्या होता है, ठीक है, आप सिमिलरली यहाँ पे गए, ठीक है, आप यहाँ पे सर्च कर लो ए टैग या फिर, ठीक है, H T M L A tag हो गया, एंकर टैग, ठीक है, या फिर आप एंकर टैग लिख दो। तो इस तरीके से आपको इंटरनेट पे ढूंढ ढूंढ के सर्च करना पड़ेगा। यही आप अगर सारा एच टी एम एल का पेलोड देखना चाहते हो तो हम पोर्ट स्वीकर, ठीक है, ये, ये देखो, ये हमारा क्रॉस साइट स्क्रिप्टिंग का चीट शीट है, लेकिन ये जो कस्ट, ये आप टैग देख रहे हो ना, ये mostly tag H T M L का टैग है, जैसे नो इमेज नो फ्रेम। इसमें से जैसे आपको मैं basic basic H T M L tag अगर बताऊँ तो एंकर टैग, बेस टैग, ठीक है, बॉडी टैग, तो ये सब है, B R tag, button tag, form tag, canvas tag, column tag, data tag, ठीक है, डिटेल्स टैग, ये सब एच टी एम एल टैग है जिसको यूज करके भी हम एक्सेस भी कर सकते हैं और H T M L injection भी कर सकते हैं। अगर आप और H T M L injection payload डालना चाहते हैं तो H T M L injection payload, तो एच टी एम एल इंजेक्शन एक अननोन बात है थोड़ा ज़्यादा, क्योंकि mostly H T M L injection पे एक्सेस में कन्वर्ट हो जाता है, तो आप मोस्टली एक्सेस पेलोड ज़्यादा पाओगे instead of H T M L injection. But आप यहाँ पे देख सकते हो इतने आपको H T M L injection tag भी मिल रहे हैं, ठीक है। तो अब हम आगे चलते हैं गाइस, अब आगे हम H T M L injection में चलते हैं, ठीक है। तो आप पूछोगे कि अब हाँ, अब वापस से हम आते हैं reflected H T M L injection में। तो reflected H T M L injection क्या होता है, ठीक है। तो रिफ्लेक्टेड मतलब बेसिकली यही हो गया कि अगर हमने यहाँ पे कुछ डाला, ठीक है, तो वो स्टोर नहीं हो रहा है, ठीक है। आप देखो कि जो चीज़ हम यहाँ डाल रहे हैं वही चीज़ सोर्स कोड में रिफ्लेक्ट हो रही है। बेसिकली यहाँ पे हमने डाला वैल्यू, ये रिफ्लेक्ट हो रही है, ठीक है। अगर हम यहाँ से वैल्यू हटा दें, हटा दिया, क्या ये यहाँ पे नहीं है, तो इसीलिए हम इसको रिफ्लेक्ट करते हैं। इसका मतलब जब हम इनपुट में डालें तभी ये यहाँ पे आए। अब यही दूसरा चीज होता है अपना स्टोर्ड HTML injection, ठीक है। यहाँ पे स्टोर्ड एक्सेस है, बट ये स्टोर्ड HTML injection हो गया, ठीक है। अब स्टोर्ड HTML injection में क्या हो गया, यहाँ पे जैसे second part stored HTML injection है, तो अब स्टोर्ड HTML injection में क्या हो गया, तो सिंपली स्टोर्ड HTML injection में ये होता कि अगर हमने जैसे एक बार इनपुट कर दिया, ठीक है, उसके बाद अगर हम सिर्फ ये XSS dot P H P भी यहाँ पे जाके अगर हम डालते ना, तो अपने आप एग्जीक्यूट हो जाना चाहिए था। बेसिकली अपने आप एग्जीक्यूट हो जाना चाहिए था, यहाँ पे हमें दोबारा डालने की ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए थी, ठीक है। अभी हम HTML injection के वीडियो में mostly reflected HTML injection discuss करेंगे। वाई सिंपल सा है कि जैसा कि मैंने बोला है HTML injection सारा टाइप का स्टोर्ड या फिर एक्सेसेस में इजीली कन्वर्ट हो जाता है, और हम क्रॉस साइट स्क्रिप्टिंग में भी यही तीन चीज़ पढ़ने वाले हैं, दो चीज़, ये तो दो चीज़ और डिटेल में पढ़ने वाले हैं, रिफ्लेक्टेड एक्सेसेस, स्टोर्ड एक्सेसेस, ठीक है। तो हम स्टोर वाला पार्ट वहाँ पे ज़्यादा डिस्कस करेंगे क्योंकि पेलोड सेम हो गए, बस हल्का मेथड डिफरेंट रहता है, ठीक है। तो बेसिकली सेम चीज़ हो गया। तो अब यहाँ पे रिफ्लेक्टेड HTML injection देखेंगे, और HTML injection में हमें मोस्टली चीज़ें फाइंड करना तो देखना ही, साथ में हमें इंजेक्ट ये देखना है कि इसका इम्पैक्ट क्रॉस साइट स्क्रिप्टिंग के इम्पैक्ट से थोड़ा डिफरेंट क्यों है, ठीक है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे तीन, इसमें भी तीन तरह का मैंने बता रखा है, गेट टाइप, पोस्ट टाइप। तो सबसे पहले हम जानते हैं गेट टाइप पोस्ट टाइप क्या होता है, ठीक है। तो गेट टाइप पोस्ट टाइप दो डिफरेंट तरह का रिक्वेस्ट होता है, ठीक है। जैसे अगर मैं बर्प सूट स्टार्ट कर दूँ एक बार अपना, आपने बर्प सूट अगर अपना स्टार्ट करो, ठीक है, तो अगर मैं यही यूआरएल यहाँ डालूँ, मैं आपको अभी हैकर वन के बहुत सारे रिपोर्ट भी दिखाऊंगा HTML injection पे। आप देखो ये रिफ्लेक्ट हो रहा है बेसिकली यहाँ पे, ठीक है। अब ये हो गया get type request. Get type request में क्या होता है, आपको बर्प की जरूरत नहीं पड़ेगी चेंजेस करने के लिए, आप डायरेक्टली यूआरएल में यहाँ पे चेंज कर दोगे। लेकिन अगर यही पोस्ट टाइप रिक्वेस्ट है, जैसे अगर मैं इसको रिपीटर में डाल के पोस्ट टाइप रिक्वेस्ट डालूँ, ठीक है, तो ये एक्चुअली में आपको सपोर्ट करेगा नहीं।
ठीक है, ये वैसे सपोर्ट करता नहीं है, लेकिन आपका जो पोस्ट टाइप रिक्वेस्ट में आप देख रहे हो, रिक्वेस्ट आपका इस तरह का रहेगा, ठीक है। जो पैरामीटर रहेंगे वो आप डायरेक्टली यूआरएल के थ्रू चेंज नहीं कर सकते हो। आप यहाँ पे अगर सोचोगे कि चेंज कर दे तो पोस्ट रिक्वेस्ट में यहाँ पे पैरामीटर होते ही नहीं है। पोस्ट रिक्वेस्ट में आपको पैरामीटर्स यहाँ पे होते हैं। बेसिकली ये एक तरह का पोस्ट रिक्वेस्ट हो गया, तो यहाँ पे आपको पैरामीटर होंगे। और आपको पोस्ट रिक्वेस्ट में अगर चेंजेस करने हैं तो आपको बॉप सूट के पहले रिक्वेस्ट कैप्चर करना होगा तभी होगा। जैसे अगर मैं पोस्ट रिक्वेस्ट का एक एग्जांपल दूँ, ठीक है, जैसे अगर मैं यहाँ जाता हूँ, ठीक है, मैं पोस्ट रिक्वेस्ट का एक एग्जांपल देता हूँ, ठीक है, वेट इस पे भी नहीं हो पाएगा। पोस्ट रिक्वेस्ट का एग्जांपल, जैसे अगर हम कोई फंक्शनैलिटी वाले वेबसाइट पे चलते हैं, वेट, जिसमें सर्च वगैरह हो थोड़ा, हाँ, ये पोस्ट रिक्वेस्ट सेंड कर रहा है, ये बेसिकली पोस्ट रिक्वेस्ट सेंड कर रहा है। कैसे पता चला मैं दिखाता हूँ। आप जब यहाँ पे ऐसे सर्च कर रहे हो, ठीक है, अगर मैं यहाँ पे सर्च कर रहा हूँ, ठीक है, आप देखोगे यूआरएल सेम है, यहाँ पे कोई चेंजेस नहीं हुआ है अपना सर्च करने के बाद भी, ठीक है। अब मैं इसे ऐसे उठाया, ठीक है, बप ऑन कर दूंगा अपना आप, ठीक है, और ऐसे सर्च कर दिया, ठीक है। आप ये तो गूगल का है, ठीक है, क्योंकि अपना वही रिक्वेस्ट था जो पहले आया था। हम इसको वापस से बंद करते हैं, ठीक है। जैसे अगर मैं बिंग डाल देता हूँ डिटेक्ट करने के लिए, ठीक है। अब हमें यहाँ पे बिंग बिंग ढूंढना है। आप देखोगे इसमें भी ऐसे फेक फेक बहुत सारे पोस्ट रिक्वेस्ट होंगे। हम इसे वापस से करते हैं, अदरवाइज ये दिखा नहीं पाएगा। यहाँ पे हम डालते हैं बिंग ऑन इंटर, ठीक है। अब यहाँ पे हमारे पास परफेक्ट रिक्वेस्ट आया है। ये भी देखोगे आप गेट रिक्वेस्ट है, लेकिन आप देखोगे ये किसी सब डोमेन पे है, तो ये बेसिकली किसी एपीआई पे है, इसीलिए यहाँ पे पॉप में डायरेक्टली शो नहीं हो रहा है। इसी तरह से यहाँ पे पोस्ट रिक्वेस्ट भी बहुत होते हैं, ठीक है। जैसे अगर मैं यहाँ पे साइन इन करने का कोशिश करूँ, ठीक है, साइन इन और मतलब साइन अप, फॉरगेट पासवर्ड, इन सब के आप जितने भी रिक्वेस्ट देखोगे ना, ये सारे के सारे पोस्ट रिक्वेस्ट होंगे। हम जैसे किया, अब आप देख सकते हो ये एक प्रॉपर पोस्ट रिक्वेस्ट है, ठीक है, ये एक प्रॉपर पोस्ट रिक्वेस्ट है। अब यहाँ पे हमारा जो पैरामीटर्स है वो इस तरीके से है, तो हम इसको डायरेक्ट जो इसमें जो चेंजेज है, इसमें जो चेंजेज है वो हम यहाँ से नहीं कर सकते। हम यूआरएल से, जैसे हम यहाँ पे यूआरएल में चेंज कर पा रहे थे ना, यहाँ पे बिंग चेंज किया तो यहाँ पे रिफ्लेक्ट हो जा रहा था, वो चीज़ नहीं पॉसिबल है। लेकिन अगर हम इसको बर्प में कैप्चर करके यहाँ पे चेंज करेंगे, ठीक है, यहाँ पे अगर हम कुछ चेंज किए जो कि यहाँ पे रिफ्लेक्ट हो जाता, अगर रिफ्लेक्ट हो जाता है इसमें, तो वो हमारा post based reflected H T M L injection का चांस बन जाता, ठीक है। जैसा कि रिफ्लेक्टेड में हो सकता है, सेम चीज स्टोर में भी हो सकता है, ठीक है। अब हम इसके बाद बात करेंगे इम्पैक्ट का, ठीक है। इम्पैक्ट से पहले हम देखते हैं और जगह फाइंड करने का और रिपोर्ट देखते हैं HTML injection पे ही बेसिकली। तो अगर हम, जैसे कि मैंने आपको बेसिक HTML injection यहाँ समझा दिया कि आप सिंपली अगर, ठीक है, यहाँ पे ऐसे ऐसे करके अगर हम डालें अपना पेलोड, ए एंकर टैग डाल दें, या फिर, या फिर जैसे अगर डिटेल्स टैग मैं डालूँ, डिटेल्स ओपन वैल्यू भी आप डाल सकते हो स्लैश डिटेल्स। बहुत सारे HTML tag को क्लोजिंग की भी जरूरत नहीं पड़ती है, ठीक। अब देखो ये डिटेल्स टैग आ गया, ठीक है। सबसे ज़्यादा जो टैग हम यूज करते हैं HTML injection में वो होता है इनपुट टैग, ठीक है। ये इनपुट टैग हो गया, इसमें हम डिटेल्स डाल सकते हैं, ठीक है। इसी तरह अगर हम हैकर वन पे जाए, hacker one HTML injection, हमारे पास बहुत सारे रिपोर्ट आ जाएंगे। जैसा कि मैंने बोला every HTML injection है चांस टू एक्सेसेस में कन्वर्ट होने का चांस होता है, ठीक है। आप इनका बाउंड्री भी देख सकते हो, हर चीज़ देख सकते हो, ठीक है। तो बेसिक्स यही है HTML injection का कि हमें पैरामीटर इंजेक्ट करके देखना है। जैसे रिफ्लेक्टेड में हमने ये चीज़ इंजेक्ट किया, ठीक है, ओपन टैग क्लोज टैग जो ये था, ठीक है, जैसे कि हम इस ये चीज़ हमने रिफ्लेक्ट किया और यहाँ पे हमने देखा कि ये चीज़ एज का एज रिफ्लेक्ट हो गया। अगर ये जैसे अगर मैं यहाँ पे डालता हूँ, ठीक है, जैसे अगर मैं कोई दूसरे वेबसाइट पे जाऊँ, सर्च करूँ, तो इसमें तो इसके थ्रू हो रहा है, तो यहाँ पे तो होगा ही नहीं, ठीक है। जैसे मैं कोई भी दूसरे वेबसाइट पे जाता हूँ, जैसे मैं गिटहब हो गया, इस पे चला गया, सर्च, ठीक है, आप देखो यूआरएल में यहाँ पे भी है, ठीक है, और इसको अगर मैं एक बार देखता हूँ, ठीक है, रिफ्लेक्ट हो रहा है बहुत जगह, लेकिन अब हमारे को क्या है, कोई भी H T M L tag inject करने के लिए, कोई भी H T M L tag inject करने के लिए हमें ये, ये तो चाहिए होगा ना, या फिर ऐसा कुछ, ये सारा चीज़ तो H T M L injection में चाहिए होगा। अगर हम यही, यही नहीं यूज कर पाएंगे तो हम H T M L tag जैसे बॉडी टैग है तो हम इसको स्टार्ट ही नहीं कर सकते अगर ये ओपन ये चीज़ हम इंजेक्ट नहीं कर पा रहे, और कोई भी बॉडी टैग हम क्लोज भी नहीं कर पाएंगे अगर ये इंजेक्ट नहीं कर पा रहे हम, ठीक है। तो हम सारा चीज़ एक बार यहाँ पे डाल के देखते हैं, टेस्ट, ठीक है। अब हम यहाँ पे सर्च कर लेते हैं ये, ठीक है। अब जैसा कि हमने ओपन टैग क्लोज टैग डाला, आप देखोगे वाह you you see secondary limit कुछ ऐसा आ गया, ठीक है। अगर हम रिमूव कर दें, ठीक है, वापस से आ जा रहा है, ठीक है। जैसे ही अब ये डाल रहे हैं, ठीक है, अभी तक नहीं आया ओपन टैग, ठीक है। अब इसके आगे अगर हम कुछ डाल के देखें, ठीक है, तो हो जा रहा है, ठीक है। अब हम देखते हैं क्या ये रिफ्लेक्ट हो रहा है इस तरीके से, है कि नहीं, ठीक है। देखोगे यहाँ पे रिफ्लेक्ट नहीं हुआ। सेम केस मैं इसको और थोड़ा बड़ा कर देता हूँ, यहाँ पे भी अपना इनकोड हो गया, यहाँ पे आप देखोगे, ठीक है। जैसे कि मैंने एफ यहाँ पे डाला था डब्ल्यू ई और उसके बाद open close tag open tag और एफ डाला था, तो यहाँ पे आप देखोगे परसेंट थ्री परसेंट सी, इसको कहते हैं यूआरएल इनकोडिंग। ये यूआरएल इनकोडिंग के थ्रू इनकोड हो गया है। सेम केस यहाँ पे ये H T M L encoding use हुआ है, तो अलग अलग इनकोडिंग से प्रोटेक्ट हो जा रहा है। Same H T M L encoding, यहाँ पे डबल यूआरएल इनकोड इसको कहते हैं, अगर ट्वेंटी परसेंट ट्वेंटी फाइव लग जाए तो। अभी तक हम दसवें पे आए और हर जगह हमें अलग अलग तरह की इनकोडिंग ही मिली है। आप देखोगे कहीं पे भी, आप देखोगे सत्रहवें नंबर पे तो इन्होंने और भी छोटा कर दिया है, ठीक है। बेसिकली अगर हम गिटहब पे जैसा हमने ट्राई किया, ओपन टैग क्लोज टैग अपना रिफ्लेक्ट डायरेक्टली नहीं हो रहा था, इनकोड होके हो रहा था, इसीलिए वहाँ H T M L tag possible ही नहीं था। लेकिन ये जो वल्नरेबल था, यहाँ पे क्या था कि हमारा जो ये वाला पार्ट है ये हूबहू उसी तरीके से इनको हो रहा था, मतलब इनकोड होके या फिर कोई ऐसा नहीं था, कोई भी इनकोडिंग किसी तरह की नहीं थी यहाँ पे, इसीलिए हमने ये इनपुट टैग स्टार्ट किया और डाल दिया। और जैसा कि मैंने बोला, अगर आपको कोई भी पेलोड का जानकारी चाहिए आप डायरेक्ट इसको इंटरनेट पे ऐसे सर्च कर दो इनपुट टैग, ठीक है। तो जैसा कि हमने डायरेक्ट इनपुट टैग इनकोड कर दिया, ठीक है गाइस। आप इसको कुछ मत करो, जैसे इनपुट है इसको आप सर्च गूगल फॉर इनपुट कर दो, आपका ये तुरंत सर्च हो जाएगा डायरेक्टली।
ठीक है। बेसिकली आप देख सकते हैं ये हम पूरा का पूरा सर्च कर पा रहे हैं, या फिर आप input tag H T M L कर देना, ठीक है, और आपके पास और भी पूरा का पूरा डिटेल आ जाएगा। ये सबसे बेसिक बग है, आपको ये समझ में आएगा तभी आप आगे जाके एक्सेस वगैरह और अच्छे से सीख सकते हो, ठीक है गाइस। तो अब हम चलते हैं HTML injection को और डिटेल में देखते हैं, थोड़ा रिपोर्ट्स देखते हैं। मैं वीपीएन से कनेक्ट हो सकता हूँ, इसीलिए हैकर वन रिपोर्ट्स में अभी हैकर वन के वेबसाइट पे जब हमने कोर्स स्टार्ट किया था कोई प्रॉब्लम आ रहा है, ओके, तो हम डायरेक्ट इंटरनेट में भी सर्च कर सकते हैं, ठीक है। HTML injection reports, यहाँ पे मैं पहले ही बता रहा हूँ दो तीन वेबसाइट है जिसपे आपको बग के बारे में पूरा का पूरा इंफॉर्मेशन मिलेगा। जैसे अगर मैं इस पे जाऊँ, ठीक है, मैं आपको अपना भी बग दिखाऊंगा, ठीक है, इस थोड़ी देर बाद, जिसमें मेरे को भी basically H T M L injection में अराउंड टू थाउजेंड डॉलर तक मैं अवार्ड पा चुका हूँ सिर्फ और सिर्फ HTML injection में guys. Okay, so that's why मैं बोल रहा हूँ कि HTML injection भी एक बड़ा बग है और आपको, आप इसको ईजिली हंट कर सकते हो जैसा कि मैंने दिखाया, ठीक है। और आप इस ब्लॉग को देखो, ठीक है, इन्होंने क्या किया, ये एक चैट बॉट था, ठीक है, इन्होंने एक्सेस का पेलोड डाला, काम नहीं किया, ठीक है। फिर इन्होंने इसका पेलोड डाला, अपना ये वाला पेलोड, ठीक है, और ये इंजेक्ट हो गया था। और ये अपना email based HTML injection है, जो कि हम एक अलग वीडियो में पढ़ेंगे कि email based HTML injection ये क्या होता है, ठीक है। हाँ, ऐसे नॉर्मली हम सिंपल HTML injection पढ़ेंगे, जैसे ये हो गया, ये एक्सप्लॉइटेशन मेथड्स हो गए HTML के, ठीक है, ओपन रीडायरेक्ट, वेबसाइट डिफेसमेंट, अभी के मैं अभी आपको करके दिखाऊंगा ये सारा चीज, ठीक है। अब जैसे अगर आप कोई बग देखना चाहते हो तो आप जैसे देख सकते हो, यहाँ पे इन्होंने डाला और अपना क्या होगा, ये चीज यहाँ पे आप देख सकते हो सेकेंडरी नेम में प्रॉपरली इंजेक्ट हो चुका है। जो चीज इन्होंने यहाँ पे डाला, हेलो डाला, ठीक है, एच वन जैसा कि मैंने पेलोड दिखाया, ये हेडिंग टैग है, और यहाँ पे ये इंजेक्ट हो गया हेलो पूरा का पूरा जाके बड़ा बड़ा आ रहा है ना, ठीक है। सिमिलर केस में इन्होंने जैसा कि मैंने बताया है anchor tag, anchor tag URL inject करने के लिए होता है। इन्होंने यूआरएल इंजेक्ट किया, ये मेल तक में इंजेक्ट हो गया प्रॉपर तरीके से। तो इसी तरीके से ये था बेसिक्स ऑफ HTML injection, ठीक है गाइस। अब हम HTML injection एक बहुत ही छोटा बग है, ठीक है, और इसको फाइंड करना जैसा कि मैंने बताया बहुत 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 ईजी है, ठीक है।
जैसा कि हमने डायरेक्ट यहाँ पे इसको यूज करके कर दिया, ठीक है। लेकिन इम्पोर्टेंस ये नहीं है कि H T M L injection एक बग तो आप फाइंड कर लोगे, ठीक है, लेकिन आप रिपोर्ट कैसे करोगे, ठीक है, आप इसको प्रूव कैसे करोगे कि एक लेजिटिमेट हाई क्वालिटी बग है, आप इसको एक्सप्लॉइट कैसे करोगे, ठीक है, वो सबसे इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। तो सबसे पहला होता है एक्सप्लॉइटेशन मेथड ओपन रिडायरेक्शन, ठीक है। Open redirection H T M L injection में कैसे होता है, एक तो मैंने बताया कि आप कुछ नहीं करो, A H R E F H T T P S slash slash Bing dot com, ठीक है, और इसको मान लो click here anchor tag close, तो ये पहला पेलोड हमने डाला एंकर टैग का, ठीक है। अब ये पेलोड क्या करेगा, ये H T M L tag inject कर देता है। H T M L tag क्या होगा, मैं पेलोड यहाँ पे भी लिख देता हूँ। ये एंकर टैग है और H R E F attribute है जो लिंक कंटेन करता है, ठीक है। यहाँ पे तो ये बिंग डॉट कॉम इसमें आ गया। जैसे ही मैं क्लिक करूंगा इस पेज पे, अगर मैं मान लीजिए मैं अटैकर हूँ, ठीक है, मैंने यही लिंक अपने फ्रेंड को भेजी, ठीक है, अपने फ्रेंड को मैंने व्हाट्सएप से भेजी, उसने ये ओपन किया, ये जाएगा लिंक पे और क्लिक किया है, वो क्लिक करेगा तो यहाँ पे बिंग डॉट कॉम पे चला गया। अब यही बिंग डॉट कॉम के जगह मैं यहाँ पे डाल देता ईविल डॉट कॉम, जो कि मैं कंट्रोल कर रहा था, ठीक है, या फिर कोई ऐसा, तो यहाँ पे अब मैं हर चीज़ उससे करवा सकता हूँ। यहाँ पे फेसबुक का इंटरफेस डाल सकता था, कुछ भी कर सकता था, बेसिकली फिशिंग कर सकता था, ठीक है। दूसरा एक्सप्लॉइटेशन जो मैं सबसे ज़्यादा बोलता हूँ, deface website. Deface website basically यही H T M L injection हो गया। जैसे अगर मैं इस वेबसाइट को बर्बाद करना चाहता हूँ, ठीक है, अगर मान लीजिए आप, आप आजकल बहुत देखते होंगे मार्केट में कि लोगों ने पाकिस्तान का वेबसाइट हैक कर लिया और उसके ऊपर लोग ऐसा लिख देते हैं, ठीक है, एच वन जैसा कि हैक्ड, लोग ऐसा लिख देते हैं, ठीक है, तो ये लिखा आ गया हैकर, ठीक है। इसी तरह एक मार्क्यू टैग होता है, ठीक है, मार्क्यू, ठीक है, ये देखिए ये क्या करेगा, ये पूरा का पूरा आपको ऐसा कर देगा, ठीक है, हैकर ऐसे ऐसे जाएगा। तो ये सब चीज़ खूब की जाती है मार्केट में H T M L injection के through. I hacked this website, या फिर, या फिर आप लिख सकते हैं सिक्योर your hacks course, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं। तो ये बेसिकली एक तरीके का बेसिक एक्सप्लॉइटेशन मेथड हो गया अपना, इसका क्या कहते हैं H T M L injection का, ठीक है। लेकिन इससे ज़्यादा कुछ हम प्रूव नहीं कर पा रहे। अगर हम ज़्यादा से ज़्यादा इससे फिशिंग कर सकते हैं या लेकिन किसी को शो ऑफ कर सकते हैं, ठीक है। तो इसीलिए डिफेसमेंट एक बहुत बड़ा एक्सप्लॉइटेशन नहीं है, ठीक है। इसको और अच्छे तरीके से कैसे एक्सप्लॉइट कर सकते हैं, ठीक है, हम इसको यूज करके किसी का भी लोकेशन ट्रैक कर सकते हैं। लोकेशन ट्रैक, अब ये एक बहुत बड़ा एक्सप्लॉइटेशन हो गया। अगर मैं आपको ये लिंक भेजूं, ठीक है, और आपका अगर आप उस लिंक को बस क्लिक करो और आपका मैं लोकेशन पालूं, तो ये एक बड़ा एक्सप्लॉइटेशन हो गया। वो कैसे हो गया वो भी मैं शो करता हूँ। और ये पूरा का पूरा स्टडी पर्पज से है गाइस, ठीक है। स्टील अनदर पर्सन आइडेंटिटी, दूसरे पर्सन का आइडेंटिटी कैसे स्टील कर सकता हूँ, ठीक है। मैं उसका फेसबुक इमेज यहाँ पे लगा सकता हूँ, सारा चीज़ कर सकता हूँ, ठीक है। तो जो सबसे ज़्यादा एक्सप्लॉइटेशन, खतरनाक एक्सप्लॉइटेशन होता है वो होता है लोकेशन ट्रैक। कैसे होता है वो मैं अभी बताता हूँ, ठीक है। आप बस इंटरनेट पे सर्च करो लोकेशन ट्रैक वाया लिंक, ठीक है। आप ये देख लो आईपी लॉगर, ठीक है, आप यहाँ पे देखो IP logger URL shortener, log and track IP address, ठीक है, क्रिएट अ लिंक, ठीक है। तो आप यहाँ पे क्रिएट अ शॉर्ट लिंक कर दो, ठीक है। तो आप यहाँ पे जैसे कुछ भी डाल सकते हो, ठीक है। यहाँ पे ट्रैकिंग कोड जैसे यहाँ पे मैं दिखाता हूँ U R L and image shortener, यहाँ पे आ नहीं रहा है। बहुत सारी आपको वेबसाइट जो है ना, ये आपको पूरा का पूरा लोकेशन ट्रैकर प्रोवाइड कर, कर सकती है। जैसे आप ये देखोगे, ये वाला जो था link I P logger logger dot com, इसने मेरे को प्रोवाइड कर दिया, ठीक है। अगर मैं इसको कॉपी कर लूँ, ठीक है, अब अगर मैं इसको सिंपली जाके इधर ओपन करता हूँ, ठीक है, हो गया, ठीक है, कट कर देते हैं, अलाउ अलाउ कर दिया मैंने, ठीक है। यहाँ पे, यहाँ पे अब आप देख सकते हो, पूरा डेटा एक्सपोर्ट कर सकते हो कि कौन कहाँ पे है, ठीक है। जैसे अगर यहाँ पे कोई रिफ्रेश का ऑप्शन होता ना, हाँ आप देखो मैंने बस क्या किया था, यहाँ पे जाके एक लिंक ओपन किया, ठीक है, और मेरा पूरा का पूरा आईपी आ गया, ठीक है, आईपी मधुबानी ये सब पूरा का पूरा मेरा, मैं जियो यूज कर रहा हूँ वो आ गया, आईपी आ गया, ठीक है, मैं मेरा घर कहाँ है ये आ गया, ठीक है। तो ये सब सब चीज़ आ सकता है। तो अब इसको यूज करके हम एक्सप्लॉइट कैसे करेंगे, ठीक है। आपको कुछ नहीं करना है, आप इधर जाओ, कॉपी कर लिया आपने इस लिंक को, ठीक है। अब आप बोलोगे कि आप इस वेबसाइट को यूज करके कैसे एक्सप्लॉइट कर रहे हो, आप कुछ मत करो, I M G S R C, ठीक है, उसमें डाल दो, ठीक है। अब क्या होगा, ये हो गया अपना फाइनल पेलोड, ठीक है, जिस ये हो गया अपना फाइनल यूआरएल, ठीक है। हमें लोकेशन ट्रैक करना था, हमने आईपी लॉगर से जाके क्रिएट कर लिया, ठीक है, और ये कर लिया, ये अपना पेलोड हो गया, ठीक है। मैं इसको डिकोड भी कर देता हूँ, ठीक है। परसेंट आपको ये आना चाहिए कि कैसे डिकोड होता है, पर ये अपना ये आप या अगर आपको डिकोड करना है बस U R L decoder search करोगे इंटरनेट पे तब हो जाता है। जैसे अगर मैं यू का यू आर एल डिकोडर करूँ, ये सब मैं आगे जाके कोर्स में ये सब चीज़ ऑटोमेटिकली करूँगा, ठीक है। मैं हर बार ये सब चीज़ आपको नहीं बताने वाला हूँ, यू आर एल डिकोडिंग वगैरह सारा चीज़, ठीक है। तो अब देखते हैं, ठीक है, ये हमारा पेलोड है। तो ये क्या करता है, I M G tag image है और ये एस आर सी में जो भी चीज़ डालेंगे वहाँ से ये इमेज लोड करने की कोशिश करता है। तो जब हमने इसे भेजा किसी को, मान लीजिए मैं अटैकर हूँ और कोई ये मेरा इनकॉग्निटो टैग एक विक्टिम है, ठीक है, वो देखेगा यहाँ पे अगर कोई लेजिटिमेट वेबसाइट होगी जैसे गूगल डॉट कॉम में H T M L injection होगा, वो देखेगा गूगल डॉट कॉम, अरे भैया चलो ऑन ओपन कर लेते हैं, ठीक है, वो ओपन करेगा, ठीक है, वो ओपन किया, ठीक है, और वो जब ओपन करेगा तो वो क्या रहा है, ठीक है, अब हम इसको रिफ्रेश करेंगे, आप देखोगे जब उसने ओपन किया तो ये तीसरा वाला भी आ गया। हमने आप देखोगे तीसरा आ गया। अगर हम फिर से जैसे अगर कोई दूसरे ब्राउजर में जाते हैं, ठीक है, यहाँ पे ओपन करते हैं, हो रहा है, ठीक है, कट कर दिया, फिर से हमने रिफ्रेश किया, उसे तो पता भी नहीं लगा ना कि यहाँ पे कोई ऐसा इंजेक्शन भी हुआ है, यहाँ पे कुछ ऐसा दिखा थोड़ी रहा है। जब हमने यहाँ पे आप देखोगे हमने जब इनको इनकॉग्निटो टैब में इंजेक्ट किया, ये चीज़ आ रहा है। हम इसको भी और अच्छे से कर सकते हैं, ठीक है, हम इसको भी हटा सकते हैं अलग अलग तरीके के पेलोड क्रिएट करके। ऐसा लगेगा कि जैसे पेज में कुछ हुआ ही नहीं है और आप उसका पूरा लोकेशन हो गया, ठीक है, उसका आईपी, वो कौन सा ब्राउजर यूज कर रहा है, पूरा का पूरा आप पा सकते हो सिंपल तरीके से। जो स्टार्टिंग ये दोनों वाला, जैसे आप देखोगे रेफरिंग पेजेस क्या था, को मतलब यूआरएल कौन सा था, ये सब सारा चीज आ जा रहा है यहाँ पे, ठीक है। आप अपना सर्वर क्रिएट करके भी इसको और अच्छे से क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। तो ये कुछ जो कुछ एक्सप्लॉयटेशन होता है, ये बहुत बड़े बड़े एक्सप्लॉयटेशन होते हैं H T M L injection का। आपको अगर और एक्सप्लॉयटेशन सीखना है तो आप इंटरनेट पे ऑब्वियसली जाके ब्लॉग सर्च कर सकते हो। और जैसा कि अभी हैकर वन वेबसाइट अभी काम नहीं कर रहा है, कुछ क्लाउड फ्लेयर का भी इशू चल रहा है, अदरवाइज मैं आपको हैकर वन के भी कुछ कुछ अच्छे अच्छे रिपोर्ट दिखाता अभी, ठीक है गाइस। तो अभी इसको तो नहीं देखेंगे, ठीक है। बाकी ऐसे मैं गारंटी देता हूँ, ये एक ऐसा बग है जिसपे मेरे को two thousand dollar, three thousand dollar bounty तक इस पे मिल चुका है। और मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में अपना बग क्राउड के अकाउंट में आपको वो वाला बग भी H T M L injection का दिखाऊंगा, ठीक है। अब जब अब बात हो गई अपनी इम्पैक्ट की, ठीक है। अपनी जब बात हो गई इम्पैक्ट की, ठीक है, तो अब बचता है हमारा मिटिगेशन। मिटिगेशन क्या होता है कि बग को भैया फिक्स कैसे करें। अगर कोई बग फाइंड कर लिया और उसे फिक्स नहीं किया तो वो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है, क्योंकि हमें क्लाइंट को ये तो बताना है ना कि किसी बग को कैसे फिक्स करते हैं, ठीक है। तो वो आप सिंपली इस तरीके से कर सकते हो, ठीक है। मतलब बेसिक यही होता है कि जैसे स्क्रिप्ट, जैसे एच टी एम एल टैग हो गया, जैसे ये ओपन क्लोज जो ब्रैकेट था, इसको आप यू आर एल इनकोड कर दो, जैसा कि हमने गिटहब डॉट कॉम में, जैसे यहाँ पे भी अगर मैं सर्च करूँ, ठीक है, और यहाँ पे डाल दूँ, ठीक है, बैटमैन, ठीक है। आप एच टी एम एल इंजेक्शन का जो एक्सप्लॉइटेशन है ना, ये आप बहुत ज़्यादा जो एक्सेसेस के फॉर्म में है, आप बहुत ज़्यादा देखने वाले हो वो आने वाले वीडियोस में। तो ये बस एक बेसिक सा मैं आपको इंट्रो दे रहा हूँ एक्सेसेस के लिए भी, और H T M L basic injection basically मैं कह सकता हूँ कि एच टी एम एल का छोटा रूप है, ठीक है। तो उसमें आपको और ज़्यादा एच टी एम एल इंजेक्शन को जानने को मिलेगा नेक्स्ट वीडियो से, ठीक है। तो ये बेसिकली आप देखोगे यहाँ पे क्या ओपन क्लोज टैग आ रहा है, नहीं आ रहा है, बहुत जगह तो आ ही नहीं रहा है। जैसे अगर मैं और दिखाऊँ, यहाँ पे आप देखोगे अलग तरह की इनकोडिंग लगा रखी है इन्होंने, ठीक है। सेम जैसे यहाँ पे आप देखोगे, यहाँ पे भी कोई अपना नहीं आया, ये वाला जो था डबल कोट्स वो ऐसे हो गया, ठीक है, जिसको कहते हैं H T M L encoding, ठीक है। सब जगह कुछ ना कुछ ऐसा इनकोडिंग यूज होके अपना जो पेलोड है वो काम नहीं कर रहा है। तो बे-, सबसे बेस्ट मिटिगेशन यही होता है इनपुट वैलिडेशन। जो भी चीज़ हम डाल रहे हैं वो वैलिडेट हो और उसमें से ये सारा चीज़ रिमूव कर दिया जाए या फिर एच टी एम एल में इनकोड कर दिया जाए। इसको बाईपास करना बहुत टफ होता है और इसको, इसके एक दो बाईपासेस भी होते हैं जो कि हम एक्सेसेस वाले वीडियोस में इजीली देखेंगे, ठीक है guys. So that's it for this video guys, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में हम मिलते हैं एक्सेसेस के साथ। Bye guys.